नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल Cook With Juli में। आज मैं बनाने जा रही हूँ पत्ता गोभी का पकोड़ा। तो हम यहाँ पर गोभी को बीच में से कट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर आधा गोभी का ही पकोड़ा बनाएंगे। तो आधा गोभी को हम साइड कर देते हैं और इस तरीके से पतला पतला चाकू से हम इसे काटेंगे। आप जितना पतला काट सकते हैं फ्रेंड्स, जितना पतला काटिएगा उतना ही ये लच्छेदार बनेगा। इसीलिए हम कोशिश करेंगे इसे पतला पतला काटने का। उसके बाद हम यहाँ पर प्याज भी उसी तरीके से पतला और लंबा कट करके लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे मैदा, जो कि मैंने यहाँ पे लिया है दो बड़ा चम्मच मैदा। आप चाहें तो इसमें कॉर्नफ्लावर भी यूज कर सकते हैं। और हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बेसन, दो बार मैंने हाफ हाफ करके लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे तीखा होने के लिए मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स लिया है और स्वादानुसार नमक, मैंने यहाँ पे दो चम्मच नमक लिया है। और हल्दी थोड़ा कम मात्रा में ही डालेंगे, ज़्यादा हल्दी यूज नहीं करना है। और मैंने यहाँ पे सब्जी मसाला डाला है, आप चाहें तो इसमें सब्जियों में यूज करने वाले सारे मसालों का यूज कर सकते हैं। और हम यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट बहुत ही अच्छे तरीके से करके डाल दिए हैं। आप चाहें तो लहसुन अदरक को ऐसे भी कट करके डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले पहले फ्रेंड्स आप पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं डालें, पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लें, उसके बाद ही हम इसमें पानी डालेंगे। और एक बात याद रखें कि इसमें एक बार में आप पानी कभी भी नहीं डालें। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी को डालेंगे। उसके बाद हम इसमें और मैदा भी डालेंगे बाद में, लेकिन पहले इसे हम हल्का हल्का पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं ये ज़्यादा लूज नहीं हुआ है। एक बार में अगर यदि आप पानी डाल देते हैं तो ये लूज हो जाता है, इसीलिए हल्का हल्का पानी डालेंगे। हम यहाँ पर एक चम्मच और मैदा लिए हैं और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें पानी का बिल्कुल भी नहीं है ज़रूरत फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। इसमें हम जैसे ही मैदा मिक्स करेंगे ये बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स होकर के तैयार हो जाएगा। इसे हम लूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे पानी डाल करके। आप देख सकते हैं इसका इस तरीके से हम गोल करके देखेंगे, ये बिल्कुल परफेक्ट बन रहा है। तो हम इसे अब छोड़ देंगे और हम इसमें हल्का सा गर्म तेल डालेंगे ताकि ये हाथ में नहीं चिपकेगा जब हम इसका पकौड़ा बनाएंगे तो। इसीलिए हम हल्का सा तेल डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमारा लगभग मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं। और बहुत ही परफेक्ट टेक्सचर है इसका।
हम कढ़ाई में पहले से ही तेल को गर्म कर लिए हैं और अब हम इसमें छोटा छोटा बॉल बना करके डालेंगे। एक बात का ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि तेल जो है हमारा वो एकदम गर्म होना चाहिए। अगर यदि हम कच्चा तेल में डाल देते हैं तो हमारा पकौड़ा जो है वो तली में बैठ जाएगा। और आप देख सकते हैं मेरा तेल जो है वो बिल्कुल गर्म है और जैसे ही मैंने इसमें पकौड़ा डाला तो चारों तरफ से बुलबुले निकल आ रहे हैं। इस तरीके से हमारा तेल जो है वो गर्म होना चाहिए। उसके बाद ही हम इसमें पकौड़ा डालेंगे। तुरंत पकौड़ा को नहीं छेड़ेंगे फ्रेंड्स, नहीं तो हमारा पकौड़ा जो है वो ख़राब हो जाएगा। इसे हम 10-15 सेकंड तक रहने देंगे। उसके बाद हम इसे छलनी की मदद से हल्का हल्का हिलाएंगे ताकि जो है वो तली में नहीं सटे। उसके बाद हम सारे पकौड़ों को एक एक करके पलट देंगे, नहीं तो हमारा पकौड़ा जो है वो जल सकता है। इसीलिए हम सारे पकौड़ों को एक एक करके पलट देंगे ताकि चारों तरफ ये अच्छी तरह से पक सके और इसमें बढ़िया सा कलर आने तक इसे हम पलट पलट करके पकाएंगे। कभी भी एक तरफ से ज़्यादा देर तक नहीं रहने देंगे फ्रेंड्स, इसे बीच बीच में आप पलटाते रहें। और इस तरीके से जब हमारा बढ़िया सा कलर आ जाएगा, लाल कलर, तो हम इसको छन्नी में बाहर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना अच्छा बन करके हमारा जो है ये तैयार हो चुका है। ये बहुत ही क्रंची बन करके तैयार हुआ है। तो हम आपको इसका आवाज़ भी सुनाएंगे। आपने आवाज़ सुन करके तो अंदाज़ा लगा ही लिया है फ्रेंड्स कि ये कितना ज़्यादा क्रंची बना है। तो सेकंड राउंड में भी हम इसी तरीके से कढ़ाई में डालकर और इसे अच्छा सा कलर आने तक इसे पकाएंगे। आप देख सकते हैं ये कितना ज़्यादा लच्छेदार दिख रहा है। उसी तरीके से आप पतला पतला अगर यदि कट करेंगे तो ये बिल्कुल ही लच्छेदार बनेगा। और हम इसे भी उसी तरीके से पलट पलट के पकाएंगे। इसका हम अच्छा कलर आने तक इसे पलटते रहेंगे। एक बात का ध्यान रखें फ्रेंड्स कि आप जितना पतला काट सकते हैं उतना ज़्यादा पतला काटें, तभी आपका लच्छेदार पकौड़ा बनेगा। और हमारा यहाँ पर बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है, तो हम इसे बाहर निकाल लेंगे और इसका भी हम आपको आवाज़ सुनाएंगे। आपने आवाज़ सुन लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे बना है और हम इसे आपको तोड़ करके भी दिखाएंगे। इसका अंदर का जो टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा है। आप इसे बना करके ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर यदि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर कर दें फ्रेंड्स। Thank you.